ये बहुत ही अफसोस है कि जो अभी इस वक्त ये वक्फ बोर्ड चला रहे हैं, वो दस दिन पहले, बारह दिन पहले अब ईद है, बाद में आप बारह दिन पहले आप बोल रहे हैं यहाँ के लोगों को कि यहाँ नमाज़ नहीं होगी, और बस वहाँ पे जाके बोल रहे हैं जी यहाँ ईद की नमाज़ नहीं हो सकती है। What are the reasons? वजूहात क्या है आप ईद की नमाज़ नहीं होने दे रहे हैं? कोई ख़ास वजह तो होगी। अभी तो बारिश भी नहीं पड़ी है। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, हमारे जितने भी वक्फ बोर्ड चला रहे हैं यहाँ पे और हमारी एलजी सरकार को भी, ईद के मामले मामले में यहाँ की जितनी भी सरकारें रह चुकी हैं वो दो दो तीन तीन महीने पहले से उसकी तैयारी किया करते थे। औक़ाफ़ इस्लामिया सामने आता था, औक़ाफ़ का ट्रस्ट सामने होता था, पूरी सरकार होती थी, चीफ मिनिस्टर्स, पूरे मेम्बरान, आपके इंजीनियर्स वो काम पे लगे होते थे कि इंश्योर करते थे, चाहे बारिशें हों कुछ भी हों। और ईद की नमाज़ एक बहुत बड़ा मुतबर्रक दिन है हमारा आलमी इस्लाम का, और यहाँ पे हजूम के हजूम आके लाखों की तादाद में ईद पढ़ते हैं। एक सॉलिडारिटी होती है, एक सिंबल है हमारा। आपने आज आ, आ, बोल दिया कि नहीं जी यहाँ ईद नमाज़ नहीं होगी, तो फिर क्या आपके हालात जो आप बोल रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हमारे नरेंद्र मोदी साहब यहाँ पर आप आते हैं, आपकी चैनल से मैं मुखातिब हूँ उन, उनको, होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को मुखातिब हूँ यहाँ से, कि क्या यही फिर नॉर्मल सी है? या तो वजह बताइए कि आ, आप नमाज क्यों नहीं वहाँ पढ़ने दे रहे हैं, क्या वजह है? ऐसी कौन सी आफत है इस वक्त आई हुई है कि आप नमाज नहीं पढ़ने दे रहे हैं? आप तो कह रहे हैं यहाँ के हालात बहुत ही दुरुस्त हैं, बहुत ही सही हैं। और अगर आप लोग ईद की नमाज, मैं लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से गुजारिश करूँगा यहाँ से कि आप इसमें बज़ात ख़ुद इंटरवीन करें, और अगर यहाँ का वक्फ बोर्ड ईद नमाज पढ़वाने में नाकाम हो रहा है, आप उस वक्फ बोर्ड को बदल दीजिए, उनका कोई काम नहीं है फिर ये बोर्ड चलाना।